हम एपसे हाथ छोड़कर बेनिती करते हैं आप ये राज में छोड़कर मत चाहिए इस राजपरिवार को मनों की जरुवत है नहीं हो राज अब इस राजपरिवार को मनस्वणी की कोई जरुवत नहीं है मनस्वनी नागवन्ष के खत्रोय की वज़े से यहां रह रही थी पर अब ना तो वो नागिन है और ना ही उस नागिन का खत्रा मनस्वनी की सारी जिम्हेदारियां खत्म हो चुकी है और यूद के बाद रण भूमी पर योध्धा का कोई काम नहीं होता मुझे बहुत गमन था अपने और अपनी इन शक्तियों पर लेकिन इतनी शक्तियां होने के पावजूत भी मैं उससे हार गई लेकिन मैं हार नहीं मानूंगी मैंने हार अब तक नहीं मानी है उसने मेरे शरीर पर गाव दिये है लेकिन वो मेरा फन कुचल नहीं सकती हमारे और मनू के बीच एक रिष्टा भी बाकी है जिसे तोड़ा नहीं जा सकता ये हमारे पत्नी है जो रिष्टा खुद बगवान ने जोड़ा है आप उसे हलकार नहीं कर सकते कोई भी रिष्टा रिष्टा तब कहलाता है जब उसे समाज की और घर वालों की मानेता मिल जाए आप जिस रिष्टे की बात कर रहे हैं उसे ना मनस्विनी के परिवार ने जोड़ा था और ना ही आप के परिवार ने रेत पर इनसान लकीर तो खीन सकता है पर उससे जिन्दगी भर का रिष्टा कायम नहीं कर सकता क्योंकि उस लकीर की किस्मत में मिटना ही लिखा होता है रिष्टा तो बराबरी वालों में होता है एक मामूली से देवरक्शिका का युवराज माधव के साथ क्या रिष्टा ऐसा रिष्टा ये राचपरिवार कभी स्विकार नहीं करेगा कि यह दिल गा रिष्टा और दिल का रिष्टा इनसान का दिल देखकर जोड़ा जाथा है उसका रुथबळे कर नहीं दिल का कोई भी रिष्टा परंपरा से बढ़कर नहीं होता युवराच अच्छा यह होगा कि आप हमें यहाँ से जाने दे महाराज, हम आपके सामने हाथ जोडता हैं, महाराज. बनु को रोक लीजे. उन्होंने अमारी परिवार की बहुत सेवा की है, महाराज. उन्हें जान की बाजी लगा कर हम सब की रक्षा की है. अपना फैसला हैं बदल दीजे, महाराज. जिवराज मातव, उन सब का यहां से चले जाना ही, हम सब के लिए बहता रहें. अब मुझे कोई नहीं रोक सकता. अंगारों पर चलके इंसान भी फॉलाद बन जाता है और ये फॉलाद से टकरा कर, उस देवरक्षिका को तूटना ही होगा. मैं एक इच्छाधारी नागिन और एक इच्छाधारी नागिन को हराना नामुम्किन है. अगर ये राश्परीवार अमारी पत्नी को सुईकार नहीं कर सकता, तो हम इस राजमहल में एक पल भी नहीं रुखना चाहते हैं. हम अभी इसी वक्त यहां से जा रहे हैं. योराजमाधा बाव ऐसा नहीं कर सकते, आप यह मत भुलिये कि आया इस राजमहल के वारिस हैं. वमें माफ कर दीजेवा, लेकिन अगर ये राजमहल थे, हमारी पत्नी को अपना नहीं सकता, हम इस राजमहल को अपना नहीं सकते. आप अपनी साथ इस राच परिवार की इजद भी लेकर जा रहे हैं जानती है ना परिवार की इजद तो बहु से अपती है जिसने आपने खुद यहां से पाहर निकाल दिया है हमें लगा था कि कोई हमारी बात माने या ना माने लेकिन हमारी माँ हमारे दिल का हाल सरूर समझेगी लेकिन आपने तो अपनी कासम देकर हमें जाने से ही रोग दिया माँ मैं काल यग्य करूंगी और इसका यग्य से मुझे जो शक्ती मिलेगी और शक्ती का कोई तोड नहीं होगा अब यू व्राँच भी मेरे होंगे और बूर नागमणी भी ओर अब व्राँच भी